हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों क्लास टेंथ का हमारा चैप्टर चल रहा है Chemical Reaction and Equation, जिसमें हमने पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया है और हम बच्चों आगे बढ़ गए हैं NCERT इंटेस्ट क्वेश्चन की तरफ, जिसमें आज हम स्टडी करने जा रहे हैं पार्ट फोर। ओके, पार्ट थ्री बच्चों हमारा हो चुका था, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं पार्ट फोर। और आज हम क्या देखेंगे, आज बच्चों पेज थर्टीन का question number one, question number two, question number three, ये हम बच्चों इतना आज हम डन करेंगे। ओके, देखिए पेज थर्टीन, पेज थर्टीन का क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, why does the colour of copper sulphate solution, why मतलब क्यों, why does the colour of copper sulphate solution, copper sulphate का जो सोल्यूशन होता है उसका कलर चेंज हो जाता है, solution change when an iron nails is dipped in it. Question आपको समझ में आ गया, कह रहा है कि कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन है जिसका कलर ब्लू है, जब हम इसमें आयरन नेल्स डालते हैं, ठीक है, कीले डालते हैं लोहे की, तो इसका जो कॉपर सल्फेट का जो सोल्यूशन है जो अपना कलर ब्लू रखता है उसका कलर जो है वो चेंज हो जाता है। ठीक है, तो कलर चेंज क्यों हो रहा है ये आंसर में आपको बताना है। बच्चों जब हमने आयरन को जब हमने कॉपर सल्फेट के सोल्यूशन में डाला, पहले हमने कॉपर सल्फेट ले लिया था और पहले हमने फर्स्ट स्टेप में हमने आयरन नेल्स को नहीं डाला था, तो इसका कलर कैसा था, सी एस ओ फोर का सोल्यूशन ब्लू कलर का था। जब हमने इसमें आयरन नेल्स डाल दिया तो इसका कलर थोड़ा फेड हो गया, ठीक है, कलर इसका ब्लू कलर थोड़ा हल्का हो गया। ओके, तो ऐसा क्यों हुआ, ये कलर चेंज क्यों हुआ? ठीक है, देखिए कलर चेंज इसलिए हुआ क्योंकि आयरन नेल्स जब आपने डाला सी यू एस ओ फोर के सोल्यूशन में, तो सी यू एस ओ फोर और आयरन के बीच में रिएक्शन हुआ। ठीक है, वो Chemical Reaction क्या था, देखिए एफ ई हमारा आयरन नेल्स सॉलिड में है, सी यू एस ओ फोर का हमारा ये एक्वस सोल्यूशन है, इन दोनों के बीच में जब रिएक्शन होता है तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है, यानी कि F E C U S O four से सी यू को डिस्प्लेस कर देता है और खुद जाकर के सी यू को हटा करके उसके जगह पर एफ ई आकर के बैठ जाता है, तो F E S O four और प्लस यहाँ पर सी यू, ठीक है, ये रिएक्शन हुआ हमारा और रिएक्शन में हमारा प्रोडक्ट अब ये बन गया। पहले जो कलर था वो कलर सी यू एस ओ फोर की वजह से था, ठीक है, सी यू एस ओ फोर की वजह से, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हुआ। अब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आप जानते हैं कि डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, जो एक्टिव एलिमेंट होते हैं, ठीक है, एक्टिव मेटल क्या करता है, मतलब जिसका पावर ज़्यादा है, एक्टिव मेटल का मतलब कि जिसके रिएक्शन करने की कैपेसिटी ज़्यादा है, ठीक है, तो अगर एफ ई और सी यू इन दोनों के रिएक्शन करने की कैपेसिटी को अगर आप एक साथ कंपेयर करेंगे तो इसमें Fe जो हुआ है वो रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर है, यानी कि Fe के रिएक्शन करने का, अ, रि-, अ, इसकी रिएक्टिविटी क्या होगा, Cu से ज़्यादा होगा। मतलब इन दोनों के बीच में कॉमन अगर देखें तो इन दोनों के बीच में अगर हमने रेस कराया Fe और Cu के बीच में, तो इसमें आगे कौन भागेगा, रेस में आगे जाएगा बच्चों Fe और Cu हो जाएगा पीछे, ठीक है। तो इसका मतलब कि Fe की रिएक्टिविटी यानी कि रिएक्शन करने की कैपेसिटी Cu से ज़्यादा है। तो ये क्या करेगा, Fe आता है CuSO4 को देखता है कि अच्छा तुम यहाँ बैठे हो, और Fe ने क्या किया, Cu को बोला कि चलो हटो, मुझे SO4 के साथ रहना है, ठीक है। तो अब Cu को इसका कहना मानना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि इसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा है, ठीक है। तो Cu यहाँ से हट गया और Fe जाकर के इसके पास बैठ गया, ठीक है। तो अब कॉम्बिनेशन पहले Cu और SO4 का था, प्रोडक्ट में अब कॉम्बिनेशन हो गया है Fe और SO4 का। तो ये जो है ये, ये इसका कैरेक्टर था कि ये कलर देता था ब्लू कलर। अब धीरे धीरे ये कम होता जा रहा है, समय जैसे जैसे बढ़ता जाएगा तो रिएक्टेंट, रिएक्टेंट जो है वो कम होता जाएगा और प्रोडक्ट क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो रिएक्टेंट इसकी वजह से कलर था और इसकी मात्रा धीरे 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 कम हो रही है और वो इसमें कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो F E S O four में ये कन्वर्ट हो रहे हैं, ओके। तो जैसे जैसे इनकी मात्रा कम होती जाएगी और ये, ये बनाते जाएंगे, F E S O four बनाते जाएंगे, वैसे वैसे कलर भी क्या होता जाएगा बच्चों, फेड होता चलेगा, ठीक है। तो ब्लू कलर ये फेड हो जाएगा और Fe जो आयरन है उसको आप निकाल के देखेंगे तो वो जो है वो ब्राउन कलर में कन्वर्ट होता जाएगा, ठीक है। तो उसके ऊपर वो उसका कलर जो है वो ब्राउन होता जाएगा, ओके। तो ये आपने देखा पेज नंबर 13 का क्वेश्चन नंबर 1, इसका एक्सप्लेनेशन, ओके। क्वेश्चन नंबर 2 आपसे क्या कह रहा है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है give an example of double displacement reaction other than the one given in the activities 1.10। आपके 1.10 में जो दे रखा है एक्टिविटी में जो, अ, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल, उसके अलावा आपको दूसरा other than the one given in है ना, जो आपके दे रखा है उसको हटा करके उसके अलावा कोई दूसरा आपको डबल डिस्प्लेसमेंट का रिएक्शन का एग्जाम्पल देना है। तो देखिए ये हमारा क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर। इसमें क्या है, सी ए सी एल टू, मतलब सी ए के ऊपर पॉजिटिव चार्ज और सी एल क्या हो गया, नेगेटिव चार्ज वाला। इसमें A L S O four, A L positive charge वाला, S O four negative charge वाला, ठीक है। तो अब इन दोनों के बीच में क्या होगा, यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव का पेयर है, ठीक है। जब इधर भी पॉजिटिव नेगेटिव का पेयर हो, यहाँ भी पॉजिटिव नेगेटिव का पेयर हो, तो ये क्या करते हैं, आयन को एक्सचेंज करते हैं। इसने भी किया और इसने भी किया, ठीक है। ये यहाँ से गया उसके साथ जाकर के बैठ गया और यहाँ वाला उठा वो जाकर के इसके साथ बैठ गया, यानी कि एक्सचेंज दोनों तरफ से हो रहा है, इसलिए इसको हम बोलते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट तो हो रहा है, यहाँ आप देखिए डिस्प्लेसमेंट क्या था, ये सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन था। क्यों? क्योंकि इसका कोई पेयर नहीं था ना, ये सिंगल था, अकेले था, और ये जाकर के सिर्फ इसको हटा करके इसकी जगह पे जाकर के बैठ जा रहा है, यानी कि डिस्प्लेसमेंट केवल एक ही हो रहा है, इसलिए इसको हम सिंगल डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। यहाँ पर बात क्या है, पेयर में है, है ना, यहाँ पर भी एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, यहाँ पर भी एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, ठीक है। ये पॉजिटिव चार्ज वाला हो गया तो ये नेगेटिव वाला हो गया, ये पॉजिटिव वाला हो गया तो ये नेगेटिव वाला हो गया। अब आप प्रोडक्ट में क्या देख रहे हैं, इसका पॉजिटिव है ना, पॉजिटिव पॉजिटिव के बीच में क्या होगा, एक्सचेंज होगा। आप पॉजिटिव पॉजिटिव के बीच में कहिए या आप नेगेटिव नेगेटिव के बीच में कहिए, किसी को भी कह सकते हैं, अदला बदली हो रही है। यहाँ से सी ए जाएगा और वो ए एल को हटा करके इसकी जगह पे बैठ जाएगा, तो ए एल भी यहाँ से क्या करेगा कि ये आएगा और ये देखेगा अच्छा यहाँ पे खाली है, तो ये आकर सी एल के साथ यहाँ पर बैठ जाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के आपको दिख रहा है कि देखिए सी ए के साथ, यहाँ सी ए के साथ कौन है, क्लोराइड है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, कैल्शियम क्लोराइड है, तो यहाँ पर सी ए के साथ सी एल है, लेकिन यहाँ पर सी ए के साथ आपको कौन दिखाई दे रहा है, एस ओ फोर दिखाई दे रहा है, ठीक है। एक्सचेंज हो गया ना, यहाँ पर पॉजिटिव तो ये है लेकिन नेगेटिव इसका है, ठीक है। ये इन्होंने अपने पेयर को एक्सचेंज कर लिया, पॉजिटिव ये है और नेगेटिव ये है। और यहाँ पर फिर क्या हुआ, देखो ए एल, ए एल के साथ यहाँ पर कौन था, ये था। अब ए एल के साथ यहाँ पर कौन रहेगा, ये, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ठीक है। तो इन्होंने क्या कर लिया, एक्सचेंज कर लिया, एक्सचेंज दोनों के साथ हुआ है ना। यहाँ पर मान लो गया ये, तो इसको हम कहेंगे सिंगल डिस्प्लेसमेंट, ये भी आकर के इसकी जगह ले लिया तो डबल वाला डबल हो गया ये, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो जो एक्टिविटी 1.10 में दे रखा है उसके अलावा हमको लिखना था डबल डिस्प्लेसमेंट का कोई एग्जाम्पल, तो ये आप एग्जाम्पल दे सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, Identify the substance that are oxidized and substance that are reduced in the following reaction, ठीक है। आपको रिएक्शन दे रखा है, कह रहा है इसमें कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है कौन रिड्यूस हो रहा है, इसके बारे में आपको बताना है। मैं बहुत ही अच्छी तरीके से आपको समझा रही हूँ, आप देखिए। देखिए ऑक्सीडेशन के बारे में मैंने आपको बताया था कि ऑक्सीडेशन के तो बहुत सारे डेफिनेशन है, है ना, बहुत तरीके से हम पता कर सकते हैं कि ऑक्सीडेशन क्या कहलाता है, रिडक्शन क्या कहलाता है, ठीक है। लेकिन ऑक्सीडेशन रिएक्शन रिडक्शन रिएक्शन का मैंने पर्टिकुलर अलग से जब चैप्टर पढ़ा रही थी तो बहुत अच्छी तरीके से वहाँ पर एक्सप्लेन करके मैंने वीडियो बना रखा है, ओके। लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे किससे, यहाँ ऑक्सीजन को लेकर के आप बहुत आराम से पकड़ सकते हैं, ठीक है। देखिए ऑक्सीडेशन ऑक्सीजन को लेकर के भी है और हाइड्रोजन को लेकर के डेफिनेशन है इसका, इलेक्ट्रोपॉजिटिव को लेकर के डेफिनेशन है, इलेक्ट्रोनेगेटिव को लेकर के डेफिनेशन है इसका, इलेक्ट्रॉन को लेकर के डेफिनेशन है और ऑक्सीडेशन नंबर को लेकर के है, ठीक है। तो आप ये सिक्स पॉइंट में से किसी से भी आप ऑक्सीडेशन रिडक्शन को पहचान सकते हैं, ठीक है ना, ऑक्सीडेशन रिडक्शन होता है। लेकिन यहाँ पर आप किसका इस्तेमाल करेंगे, तो उन छः में से जो मैंने आपको छः ये बताए हैं, इसमें से हम ऑक्सीजन को लेंगे, ठीक है ना, ऑक्सीजन वाला डेफिनेशन लेकर के हम बताएंगे कि कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है और कौन रिड्यूस हो रहा है। हम उसके अलावा भी बताएंगे, एजेंट के बारे में भी बात करेंगे। देखिए।
पहला रिएक्शन क्या है हमारा, four N A plus O two और प्रोडक्ट बन रहा है two N A two O. Okay, अब यहाँ पर सोडियम है ना, सोडियम के साथ ऑक्सीजन, यहाँ सोडियम के साथ ऑक्सीजन है क्या? नहीं। आप सिर्फ एरो के इधर और एरो के उधर देखिए, ठीक है। तो यहाँ आपको सोडियम के साथ ऑक्सीजन दिखाई दे रहा है क्या? नहीं, दोनों अलग-अलग हैं, सोडियम वहाँ है, ऑक्सीजन वहाँ है, ठीक है। अब दोनों के बीच में बातचीत हुई होगी, मुलाकात हुआ होगा, और आप जब थोड़ी देर बाद देखते हैं तो दोनों क्या हो गए, साथ-साथ हो गए, जुड़ गए, है ना, हम साथ-साथ हैं, दोनों साथ-साथ हो गए। ओके, तो इसके साथ यहाँ पर ऑक्सीजन नहीं था, अब इसके साथ यहाँ पर ऑक्सीजन हो गया, यानी कि हुआ क्या है यहाँ पर, यहाँ पर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हुआ है, ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक है, इसके साथ आकर के ऑक्सीजन जुड़ गया है। तो एक बार रिएक्टेंट को देखना है, एक बार प्रोडक्ट को देखना है। रिएक्टेंट में ऑक्सीजन नहीं था, प्रोडक्ट में ऑक्सीजन है, मतलब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ हुआ एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, और एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का जुड़ना कहलाता है ऑक्सीडेशन रिएक्शन, ठीक है, ये होता है ऑक्सीडेशन रिएक्शन। तो किसका ऑक्सीडेशन रिएक्शन, ये किसने परफॉर्म किया, सोडियम ने परफॉर्म किया, ठीक है। सोडियम के साथ पहले ऑक्सीजन नहीं था और बाद में सोडियम के साथ ऑक्सीजन आ रहा, आ गया, यानी कि सोडियम ने ऑक्सीडेशन रिएक्शन को परफॉर्म किया है, ठीक है। यानी कि ऑक्सीडाइज कौन हो रहा है, जिसने ऑक्सीडेशन रिएक्शन को परफॉर्म किया होगा वही तो ऑक्सीडाइज होगा ना। तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन को परफॉर्म किया है सोडियम ने, तो ऑक्सीडाइज भी कौन हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है हमारा सोडियम। एक मिनट बच्चों, तो एक मिनट मैं थोड़ा सा ना ये, तो बच्चों यहाँ पर ऑक्सीडाइज भी कौन हो रहा है, सोडियम, ठीक है। एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, देखिए ऑक्सीडेशन हो रहा है सोडियम का, तो ऑक्सीडाइज भी कौन होगा हमारा, सोडियम, ठीक है। अब अगर सोडियम ऑक्सीडाइज हो रहा है तो ये किस प्रकार का एजेंट है, देखिए मैंने आपको बताया था ना कि जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो खुद एजेंट कौन सा होता है, वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ठीक है। यानी कि ऑक्सीडेशन तो मेरा होगा और सामने वाले को मैं क्या कर दूंगा, रिड्यूस कर दूंगा, ठीक है। मेरा ऑक्सीडेशन होगा ना तो सामने वाले को मैं क्या कर दूंगा, रिड्यूस हो कर दूंगा। यानी जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो एजेंट कौन सा होता है, वो जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो अगर हम बात करें कि रिड्यूसिंग एजेंट इसमें कौन है, तो हमारा सोडियम क्या है, सोडियम हमारा रिड्यूसिंग एजेंट हमारा कौन है, सोडियम। क्यों? क्योंकि इसने सामने वाले को यानी कि ऑक्सीजन को ये क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो ऑक्सीजन को मजबूर कर रहा है कि तुमको रिडक्शन करना पड़ेगा, ठीक है, रिडक्शन तुमको करना पड़ेगा, मैं इलेक्ट्रॉन दूंगा तो तुमको इलेक्ट्रॉन लेना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इसको रिड्यूस कर रहा है कौन, सो ये, ठीक है। तो इसका क्या हुआ, इसका हुआ ये खुद तो ऑक्सीडाइज हुआ और सामने वाले को इसने क्या किया, रिड्यूस किया। क्वेश्चन में आपसे यही पूछ रहा था ना, समझेंगे स्टेप बाय स्टेप। हमने पहले सबसे पहले देखा कि ऑक्सीजन सोडियम के साथ ऑक्सीजन नहीं था, सोडियम के साथ ऑक्सीजन जुड़ गया, यानी कि यहाँ पर डेफिनेशन हुआ है फॉलो, Addition of oxygen, addition of oxygen हुआ है मतलब कि ये ऑक्सीडेशन हुआ है। किसका ऑक्सीडेशन हुआ? सोडियम का ऑक्सीडेशन हुआ, मतलब सोडियम ने ऑक्सीडेशन रिएक्शन परफॉर्म किया है। तो ऑक्सीडाइज कौन हुआ? जाहिर सी बात है कि और सोडियम ऑक्सीडाइज होगा तो ऑक्सीडाइज कौन हुआ? सोडियम ऑक्सीडाइज हुआ। अगर सोडियम ऑक्सीडाइज हो रहा है तो सोडियम किस प्रकार का एजेंट है? सोडियम रिड्यूसिंग एजेंट है। और सोडियम अगर रिड्यूसिंग एजेंट है तो इसने किसको रिड्यूस किया? इसने बगल वाले को यानी कि ऑक्सीजन को रिड्यूस किया, ठीक है। तो दो ही बातें आपको पूछनी थी इसमें, तो बतानी थी कि ऑक्सीडाइज कौन हो रहा है, रिड्यूस कौन हो रहा है। तो ऑक्सीडाइज कौन हो रहा है? सोडियम, रिड्यूस कौन हो रहा है? ऑक्सीजन। ओके डन। सेम यही कॉन्सेप्ट लगा करके, यही लॉजिक लगा करके हम इसका सेकंड वाला, इसमें दो दे रखा था बच्चों, फर्स्ट और सेकंड, ठीक है। तो फर्स्ट वाला हमने देख लिया, सेकंड देखिए सी यू ओ है, ठीक है, और प्लस एच टू है, है ना, और प्रोडक्ट क्या बना है हमारा? C U plus H two O. अब इसमें क्या हो रहा है, आप यहाँ रिएक्टेंट को पहले देखिए, रिएक्टेंट में कौन है? सी यू ओ है। सी यू ओ साथ साथ रह रहे हैं, मतलब कॉपर के साथ ऑक्सीजन है, कॉपर ऑक्साइड है, ठीक है, ये दोनों साथ साथ रह रहे हैं। थोड़ी देर बाद जब आप देखते हैं तो आपको दिखाई देता है कि सी यू के साथ ऑक्सीजन नहीं है। आपने देखा ओ सी यू, तुम्हारा ऑक्सीजन कहाँ गया, झगड़ा हो गया, ऑक्सीजन अलग हो गया, ठीक है, यानी सी यू से ऑक्सीजन अलग हो गया, है ना, सी यू से ऑक्सीजन अलग हो गया। इन दोनों का आपने कंडीशन जब देखा तो आपको दिखा कि यहाँ पर सी यू के साथ ऑक्सीजन है और यहाँ पर सी यू के साथ ऑक्सीजन नहीं है, यानी रिमूविंग ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का जुड़ना जिस तरीके से ऑक्सीडेशन होता है वैसे ही ऑक्सीजन का निकलना क्या होता है, रिडक्शन होता है। तो रिमूविंग ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन निकल गया, यानी कि कौन सा रिएक्शन हुआ, ये रिडक्शन रिएक्शन हुआ। ये रिडक्शन रिएक्शन किसने परफॉर्म किया है, ये परफॉर्म किया है सी यू ने, ठीक है। तो सी यू ने ऑक्सीजन को हटा दिया, यानी कि रिडक्शन रिएक्शन यहाँ पर परफॉर्म हुआ। किसने रिडक्शन रिएक्शन को परफॉर्म किया है, ये परफॉर्म किया है सी यू ने, यानी कि सी यू का रिडक्शन हुआ तो मतलब सी यू क्या हो गया, रिड्यूस हो गया, ठीक है। रिडक्शन रिएक्शन यदि सी यू ने दिया है तो मतलब सी यू क्या हो गया है, खुद रिड्यूस हो गया है, ठीक है। और जो खुद रिड्यूस होता है, ठीक है, यानी जो रिडक्शन रिएक्शन देता है वो एजेंट किस प्रकार का होता है, वो होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जस्ट अपोजिट, ठीक है ना। इसका यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा था तो ये रिड्यूसिंग एजेंट था, यहाँ पर सी यू का रिडक्शन हो रहा है, रिडक्शन, ठीक है, सी यू का रिडक्शन हो रहा है तो सी यू क्या है, कौन सा एजेंट है, सी यू एजेंट है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है ना, जस्ट अपोजिट। जब सी यू यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो मतलब सामने वाले को ये क्या कर रहा है, ऑक्सीडाइज होने का न्योता दे रहा है, इनविटेशन दे रहा है कि तुमको ऑक्सीडाइज होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मैं रिड्यूस हो रहा हूँ। तो ऑक्सीडाइज कौन होगा, इसके सामने वाला, इसके सामने कौन है, हाइड्रोजन है। तो हाइड्रोजन क्या होगा बच्चों, हाइड्रोजन ऑक्सीडाइज हो जाएगा। मतलब यहाँ पर आपको दो बातें बतानी थी ना कि कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है, कौन रिड्यूस हो रहा है। तो रिड्यूस हो रहा है हमारा सी यू और ऑक्सीडाइज कौन हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है हाइड्रोजन, ठीक है, क्लियर। तो एक एक स्टेप समझते जाओ, है ना। डेफिनेशन सबसे पहले पकड़ो कि ऑक्सीडेशन रिएक्शन कौन परफॉर्म कर रहा है। जो ऑक्सीडेशन रिएक्शन परफॉर्म करेगा वो ही ऑक्सीडाइज हो रहा है। अगर वो ऑक्सीडाइज हो रहा है तो वो एजेंट कौन सा है, वो रिड्यूसिंग एजेंट है, यानी कि सामने वाले को वो रिड्यूस होने के लिए इनविटेशन देगा, तो सामने वाला क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो कौन ऑक्सीडाइज हुआ, कौन रिड्यूस हुआ, बहुत आराम से आप निकालेंगे। और रिएक्शन में मैंने इसके बहुत सारे प्रैक्टिस भी आपको कराए थे कि ये सारी चीज़ें है ना, यही सेम सेम चीज़ें बहुत सारा, जब ऑक्सीडेशन रिडक्शन का हमारा कॉन्सेप्ट चल रहा था तो पढ़ाने के बाद मैंने आपको खूब सारे प्रैक्टिस में भी दिए थे और मैंने आपको प्रैक्टिस कराया भी था कि ये सारी चीज़ें आप पहचान सकें, क्योंकि रिएक्शन दे देता है और उसमें आपको आइडेंटिफाई करना रहता है जो चीज़ें ये पूछ रहा है ना, इसी टाइप से आप कुछ भी दे सकता है, एजेंट निकाल के बताओ, है ना, ऑक्सीडेशन रिएक्शन कौन परफॉर्म कर रहा है ये बताओ, तो ये चीज़ें पहचान करने आपको आना चाहिए। उसके लिए ये छः कॉन्सेप्ट याद रखो कि ऑक्सीडेशन किसको कहते हैं, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का जुड़ना, ठीक है, या इलेक्ट्रोनेगेटिव का जुड़ना, मैंने आपको पढ़ा रखा है, अगर आप देखना चाहेंगे ना तो उस वीडियो में जाकर के देखिए, बहुत अच्छी तरीके से मैंने समझाया है। ऑक्सीजन का जुड़ना या इलेक्ट्रोनेगेटिव का जुड़ना, ठीक है, हाइड्रोजन का निकलना या इलेक्ट्रोपॉजिटिव का निकलना, इलेक्ट्रॉन का निकलना, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करना, इलेक्ट्रॉन का निकाल करके, इलेक्ट्रॉन को निकाल करके पॉजिटिव चार्ज बनाना, या ऑक्सीडेशन नंबर के कॉन्सेप्ट से बताया है मैंने कि ऑक्सी, ऑक्सीडेशन क्या होता है, ठीक है बच्चों। तो वहाँ जाकर के आप वीडियो को पहले अच्छी तरीके से पढ़िए, वहाँ पर प्रैक्टिस करिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो बच्चों आज हमने यहाँ तक स्टडी कर लिया। नेक्स्ट जो हमारा होगा, अब हम टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस करेंगे और मैं कोशिश करूंगी कि स्पीड थोड़ी ज़्यादा रहे, मतलब बोलने की स्पीड ज़्यादा ना रहे, पढ़ाई तेज़ी से थोड़ी आगे बढ़े, ठीक है। मेरे पास स्मार्ट बोर्ड तो है नहीं, ये बोर्ड है, और लिखना इसलिए पड़ता है ताकि आप लोग का टाइम बच सके, क्योंकि एक्सप्लेन करेंगे लिखेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो कुछ चीज़ें इस पर लिख करके रखनी होती हैं ताकि उसको एक्सप्लेन केवल किया जा सके। अब डायग्राम अगर मैं आपके सामने बनाऊंगी तो टाइम लगेगा, तो मैं ड्रॉ करके रखती हूँ। अब बोर्ड पे जितना आता है मैटर उतना तो मैं रेडी कर लेती हूँ, ओके। तो कोशिश करूँगी कि फास्ट चल सके। तो टेक्स्ट बुक क्वेश्चन करेंगे बच्चों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ओके। तब तक के लिए स्टडी करते रहिए। Have nice day.